असिस्टेंट इंजीनियर के पद पर नियुक्ति को लेकर bpsc द्वारा अर्हता प्राप्त उम्मीदवारों की उम्मीदवारी रद्द किए जाने के मामले पर पटना हाईकोर्ट में आज सुनवाई की गई। जस्टिस चक्रधारी एस सिंह ने आसना अनामिका एवं अन्य की याचिका पर सुनवाई करते हुए इन उम्मीदवारों की उम्मीदवारी इस आधार पर रद्द नहीं की जा सकती है कि उन्होंने यूनिवर्सिटी द्वारा जारी सर्टिफिकेट को प्रस्तुत नहीं किया। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता ने बताया कि आयोग द्वारा दो हज़ार सत्रह में जारी विज्ञापन में इस पद पर बहाली के लिए आवेदन मांगा गया था। याचिकाकर्ता तीनों उम्मीदवारों ने पी टी और मेंस की लिखित परीक्षा को पास करने के बाद इंटरव्यू में शामिल हुए, लेकिन बाद में आयोग ने यह कहते हुए इसकी उम्मीदवारी रद्द कर दी कि बीटेक का प्रोविजनल सर्टिफिकेट बी I T Sindri द्वारा जारी किया गया है, न कि विनोबा भावे यूनिवर्सिटी द्वारा जारी किया गया है। आयोग के ने साक्षात्कार में सफल उम्मीदवारों की उम्मीदवारी को रद्द कर दी है। याचिकाकर्ता का कहना है कि विनोबा भावे विश्वविद्यालय से पास बहुत से अन्य उम्मीदवारों जो है जो कि सिर्फ प्रोविजनल सर्टिफिकेट प्रस्तुत किए थे, उन्हें इस विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार सत्रह में सफल घोषित किया गया था। bpsc ने उन सभी सफल उम्मीदवारों की भी उम्मीदवारी रद्द कर दी थी। हाईकोर्ट ने सभी पक्षों के दलील सुनने के बाद ऐसे सभी उम्मीदवारों के संदर्भ में bpsc द्वारा उम्मीदवारी निरस्त करने का फैसलों को रद्द कर दिया है। याचिकाकर्ता के अधिवक्ता हर्ष सिंह ने कोर्ट को बताया कि आयोग ने उम्मीदवारों की उम्मीदवारी महज इसलिए रद्द कर दी कि उन्होंने विश्वविद्यालय द्वारा जारी किया गया सर्टिफिकेट पेश नहीं किया था। एकल पीठ ने मामले के अवलोकन करने के बाद bpsc के निर्णय को निरस्त करते हुए याचिका को स्वीकृत दे दी है। पटना हाईकोर्ट के इस फैसले से कई अभ्यर्थियों को राहत मिली है, लेकिन अब देखना होगा कि bpsc इस मामले पर क्या कदम उठाती है।
Live Bihar यूट्यूब पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।